अवेयर करेगी तो साथ वाला मोहल्ला भी अवेयर होगा। और मैं बार बार अपने प्रधानमंत्री जी को शुक्रिया करती हूँ जो उन्होंने ये एक अच्छा स्टेप उठाया और गांव में जाके, आज वो ज़माना रह गया, आज गांव में खुद हाई लेवल के ऑफिसर गांव में पहुंचे हैं हमें ट्रेनिंग देने के लिए। और देखो, हम मैं अपनी बात करती हूँ, हमें किस चीज़ का ऐसे नॉलेज नहीं था। आज चार दिन की ट्रेनिंग में शुक्रिया मैं अपने हाई अथॉरिटी का करती हूँ कि हमें इतने अच्छे महा ऑफिसर जो हमें अच्छे तरीके से ब्रीफली से हमारी डीपली तक हमें समझाया कि कैसे करना है आपने आपकी। और, और दूसरी बात यह है कि हाँ, जहाँ कनेक्शन है, जहाँ पानी की पाइपें लगी हैं, वहाँ लीकेज नहीं होनी चाहिए। अगर लीकेज है तो उसको बंद करवाना है हमने। अगर कोई इलीगल कनेक्शन लगे हैं तो उसको हमने पहले प्यार से बताना है कि इसको भाई आप बंद कर दो, नहीं तो आप पे समिति हमारी जाएगी, उसको, उसको बोलेगी आप पे कार्रवाई होगी। आप
हम लोग आज ये शपथ लेते हैं कि हम अगले तीस साल तक हमारे गांव के जल जीवन मिशन में चल रहे कार्यक्रम के प्रत्येक परिवार को शुद्ध पेयजल प्रत्येक दिन पिलाएंगे। जल जीवन मिशन के स्कीम को हम लोग साथ मिलकर गांव वालों के साथ इस योजना को चलाएंगे।
नमस्कार, जितने भी हमारे चैनल के दर्शक हैं सभी को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आपका अपना दोस्त साथियों Pardeep Sharma। आपको बता दें इस समय हम पंचायत खैरल में हैं। हर घर जल एक मिशन चला था आज, उसी के तहत यहाँ पे अ, चार दिन की Residential Training यहाँ पे जो है वो अ, जो भी समितियाँ जल शक्ति विभाग ने बनाई थी उनकी ट्रेनिंग चल रही है। और इस समय ये लोग जो हैं वो खैरल पट्टा गांव में पहुंच चुके हैं। हमारे साथ पीएचई विभाग के भी आला अधिकारी हैं और जो इस पूरे कार्यक्रम को देख रहे हैं सेंटर से आए हुए वो भी हमारे साथ हैं। कुछ महिला शक्ति से भी हम बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो स्वागत है आपका जी।
धन्यवाद जी।
जी जी।
जी।
क्या आज ये पूरी ट्रेनिंग क्या थी, कब ये ट्रेनिंग स्टार्ट हुई?
देखिए, ये चार दिन की जो प्रशिक्षण अ, कार्यक्रम है, ये भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय और यूटी एडमिनिस्ट्रेशन जम्मू एंड कश्मीर और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन रियासी एवं हमारी जो संस्था है we the people के माध्यम से ये चार दिन के प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इस चार दिन के प्रशिक्षण कार्यक्रम जो है चार तारीख से चार मार्च से शुरू हुआ है, आज उसकी अंतिम दिन है। और ये जो कॉन्फ्रेंस हॉल है dcreasi ऑफिस में, वहाँ पर ये चार दिन की प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इस चार दिन की जो प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया जा रहा है, इसका मुख्य उद्देश्य ये है जो ग्रामीणों को ये जो जल जीवन मिशन है इनको हैंडओवर करके अगले तीस साल तक ये स्कीम <coughs> ग्रामीणों के माध्यम से और हमारे जो जल समिति है इनके माध्यम से ये कार्यक्रम को चलाया जाए। और जो प्रधानमंत्री जी का हर घर नल जल व्यवस्था है, इस हर घर नल जल व्यवस्था को सफल करने के लिए ग्रामीणों की भागीदारी, ग्राम पंचायत की भागीदारी, और जो जल समिति है उनके भागीदारी से ये कार्यक्रम के माध्यम से प्रत्येक परिवार को 55 लीटर प्रतिदिन प्रत्येक व्यक्ति के हिसाब से पानी पिलाया जाए। वो जो पानी जो पिलाया जाएगा वो भारत सरकार के जो मानदंड है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड 10,500 के तहत ये पानी शुद्ध एवं साफ पेयजल पिलाया जाएगा। तो ये जो चार दिन के प्रशिक्षण था, इसका मुख्य उद्देश्य था जो हमारे प्रतिनिधि है पंचायत के, जो एक सरपंच है और हमारे जो सचिव हैं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, आशा वर्कर्स हैं, उसके साथ साथ जो हमारे एसएचजी स्वयं सहायता समूह के महिलाएं हैं, इनको प्रशिक्षण देना था। इनको प्रशिक्षण में तीन चार बिंदुओं के ऊपर मेन चर्चा करना था कि हमारे जो ग्रामीणों हैं, जल समिति है, ये कार्यक्रम को कैसे चलाएंगे, उसका नियम कानून क्या है, जल समिति का गठन कैसे करेंगे, जल समिति कैसे जो खाता बही है जल समिति का उसको कैसे मेंटेन करेगा, और सबसे जो महत्वपूर्ण बात है ग्रामीणों को चलाना है स्कीम को आगे, तो ग्रामीण मिलके जिन परिवार को पानी का सप्लाई होता है उनसे ये जल कर राशि प्रत्येक महीना कलेक्शन करके ये स्कीम को दुरुस्त करना है। और स्कीम में जो कमी पेशी छोटी मोटी है उसको गांव वाले मिलके विभाग के साथ, पीएचई या जल शक्ति विभाग जम्मू एंड कश्मीर, उनके साथ मिलके ये कार्यक्रम को सुचारू रूप से चलाने के लिए ये चार दिन का प्रशिक्षण दिया गया है।
सर, यहाँ पे अगर समिति की बात करते हैं, ये जो समितियाँ बनाई गई हैं तो इनकी इनकी देखरेख कौन करेगा, इन समितियों का क्या टेन्योर होगा?
देखिए, समिति का जो भारत सरकार का दिशा निर्देश है, ये जो जल समिति है इनका कम से कम टेन्योर जो है पाँच साल की होती है और इसमें अध्यक्ष जो होते हैं, सरपंच होते हैं और जो सचिव होते हैं जल समिति के, ये पंचायत सचिव जो होते हैं या ग्राम सेवक वो सचिव होते हैं। और भारत सरकार का एक बहुत अच्छा कार्यक्रम चालू किया है, पचास प्रतिशत जो समिति के सदस्य होंगे वो महिलाएं होंगे, तो इसलिए खासकर महिलाओं के ऊपर में इसमें जोर दिया गया है, क्योंकि पानी जो है सबसे ज़्यादा महिलाओं को घर में ज़रूरत पड़ती है और पानी का जो समस्या है वो महिलाएं समझ सकती हैं। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए भारत सरकार ये कार्यक्रम को इसीलिए चालू किया गया कि महिलाओं के भागीदारी सुनिश्चित करे। तो इसीलिए जो गांव में स्वयं सहायता समूह है उसके अध्यक्ष, उसके सचिव, उसके कोषाध्यक्ष एवं जो हमारे आशा वर्कर्स है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, इनको लेके ये समिति का गठन करना है और पाँच साल तक ये जो स्कीम है इसमें ये समिति को दायित्व दिया गया है। समिति ग्राम पंचायत के माध्यम से ये पूरा का पूरा अगले पाँच साल तक, हर पाँच साल तक कार्यक्रम चलाए। और अगर भारत सरकार का ये भी दिशा निर्देश है, अगर ये समिति अच्छा काम करती है तो अगले दो साल के लिए इसका टेन्योर भी बढ़ाया जा सकता है और ये समिति मिलके आगे के लिए ये कार्यक्रम चलाएंगे। और दूसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात है, जो पंप ऑपरेटर या जो भी अधिक, जो भी टेक्नीशियन यहाँ पर काम करते हैं ग्रामीण इलाकों में, आगे सरकार का मंशा ये है कि इन पंप ऑपरेटर या प्लम्बर या इलेक्ट्रीशियन, ये जितने भी टेक्नीशियन ग्रामीण क्षेत्र में काम करते हैं जल जीवन मिशन के तहत, इनको आगे के लिए ग्राम पंचायत के माध्यम से, जल समिति के माध्यम से इनको हस्तांतरण किया जाएगा, ताकि वो जो पंप ऑपरेटर है ग्राम, ग्राम जल स्वच्छता समिति के तत्वावधान में उनके दायित्वों के माध्यम से वो पंप ऑपरेटर काम करेंगे, ताकि उनकी भी जवाबदेही होगा और ग्रामीणों को लिए जल समिति का भी जवाबदेही होगा प्रत्येक दिन हर घर नल से जल पिलाने के लिए।
धन्यवाद। तो पीएचई विभाग के आला अधिकारी हमारे साथ हैं। सर, क्या लगता है कितनी कमी जो है जल की अब पूरी होगी जी इस तरह की स्कीम से?
देखिए, मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे एक बोरवेल से तकरीबन यहाँ पे जो पॉपुलेशन है प्रेजेंट ग्यारह बारह सौ के करीब जो है, उनको पानी की काफ़ी किल्लत थी, दिक्कत थी। और तीसरे चौथे दिन जो हम सुनते थे जब पानी आता था, अभी आज की डेट में एक बोरवेल हमारा जल जीवन मिशन में ड्रिल हो चुका है, दो रिजर्वायर्स नए नए बने हैं, पंप रूम नया बना है, पाइप नेटवर्क सारा नया बिछा है। और हमने जो इसमें टोटल कनेक्शंस लगाने थे 92 के करीब हमारा नए कनेक्शंस का था, हमने कोई 110 के करीब नए कनेक्शंस लगा दिए हैं। मशीनरी जो है हमारी आने वाली है, तो जो रिक्वायरमेंट है प्रेजेंट साढ़े चौदह हज़ार गैलन्स के करीब सिर्फ रिक्वायरमेंट है, लेकिन दो बोरवेल जब हमारे पैरेलल चलेंगे, मशीनरी भी पैरेलल होएगी, तो हम पच-, पचपन लीटर मिनिमम मिनिमम इनको श्योरिटी देंगे, लिखित में देंगे कि ये पानी आपको हर घर मिलेगा, हर घर नल से जल इतना पानी पर कैपिटा पर डे मिलेगा। इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि हमारे पास पानी यहाँ पे सफिशेंट रह, रहने वाला है। गांव में जो पंचायत का जो आपने अभी किया, पानी समिति का जो भी चार दिन का ये कार्यक्रम था, हमारे रिस्पेक्टेड डिप्टी कमिश्नर ReasiUTJ उनके कर कमलों द्वारा शुभारंभ हुआ था। हम उनके बड़े आभारी हैं, उन्होंने अपने बड़े बिजी शेड्यूल से ये टाइम निकाला और हमें ये निर्देश दिया गया कि इसको सक्सेसफुली कंक्लूड किया जाए। और आज हमें बड़ा गर्व महसूस हो रहा है, सभी पानी समिति के जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं सभी के सभी हमारे साथ आए हुए हैं, पैंसठ सत्तर के sixty five to seventy percent है। तो उसमें ये सभी का जो जील, जो इंथुजियाज़म हमने देखा है और जिस इंटरेस्ट से उन्होंने ये सारा ग्रेस्प किया है कि पानी समिति इसको रन कैसे करना है, मैं महापात्रा जी का और उनकी टीम का बड़ा आभारी हूँ, जिन्होंने बहुत ही अच्छा, अ, इस रोशनी, इस टॉपिक पे रोशनी डाली है। और एक एक उनका लफ्ज़, एक एक वर्ड जो है सभी पानी समिति के मेंबर्स ने बड़ी मन से ग्रहण किया है। इसमें कोई दो राय नहीं है, सभी से हमने राय जानी है, सभी के सभी के मन में जो भी पानी समिति की फंक्शनिंग क्या है, ऑपरेशन मेंटेनेंस क्या है, पानी का रख रखाव क्या है, या गवर्नमेंट रेवेन्यू जनरेशन क्या है, किसी को अभी किस, इसके बारे में कोई शक शोभा नहीं है। Everybody, every participant is very clear about all these aspects now, which is a prime prerogative of Jal Jeevan Mission पानी समिति। और हमें खुशी हो रही है कि ये सक्सेसफुली कंक्लूड हो रहा है। आप ये सरपंच यहाँ भी जो चेयरपर्सन है ए, पानी समिति की हेड कर रही हैं, आप इनसे बात कर लीजिए, ठीक है।
जी मैम, स्वागत है आपका भी और एक नई एक जिम्मेवारी है आपके पास, किस तरह से इसको देखती हैं आप?
अ, शुक्रिया प्रदीप जी। अ, सबसे पहले तो मैं अपने प्रधानमंत्री का शुक्रिया करती हूँ जिन्होंने ये 15 अगस्त 2019 से लाल किले से आगाज़ किया था कि मैं हर गांव, हर घर, हर जहां जो लास्ट कोना है वहां तक जल पहुंचाऊंगा। जल, जल पहुंचाने की बात की, उन्होंने जेजेएम स्कीम लागू कर दी। उस स्कीम के तहत हर गांव में ये स्कीम स्टार्ट हो गई और इस स्कीम के कारण जैसे मेरा ही ये गांव है, मेरे गांव में भी ये स्कीम लग गई है। उसी स्कीम में हमारे गांव में जो घर रह गए थे जल के बिना, जिनके घर में कनेक्शन नहीं थे, नल नहीं थे, और ये स्कीम हम बड़े खुशनसीब हैं, ये स्कीमें हमारे गांव में लगी हैं, वो नल उनके घर तक पहुंचेगा। जो लास्ट घर भी हमारा रह गया है, हाँ, वहाँ तक ये कनेक्शन दिए जाएंगे। और एक बात ये हुई कि हमारे जो पानी की जो कमी थी, पहले भी हमारा बोरवेल था और उस थोड़ा हमने देखा कि हमारे गांव रह गए हैं और एक इसकी इस स्कीम के साथ एक बोरवेल और तैयार हो गया और जो बचा हुआ गांव है वो कवर हो जाएगा। एक तो ये शुक्रिया प्रधानमंत्री जी का हम ये करते हैं। दूसरा हम ये करते हैं कि इसमें 50% महिलाएं शामिल की गई हैं और वो क्यों की गई हैं? क्योंकि महिलाएं घर में पानी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत महिलाओं को होती है, तो वो यूज़ करती हैं खाना बनाने, रोटी जो खाना बनाना या घर में जो जो भी काम होते हैं, जो भी फंक्शन होते हैं पानी के रिलेटेड, वो महिलाएं यूज़ करती हैं। और एक ये बात है, एक महिला को अवेयर करने के लिए अगर घर की एक महिला अवेयर होगी तो पूरा परिवार अपने घर का वो अवेयर करेगी। उसके साथ जब वो अपना घर अवेयर करेगी तो साथ वाला मोहल्ला भी अवेयर होगा। और मैं बार बार अपने प्रधानमंत्री जी को शुक्रिया करती हूँ जो उन्होंने ये एक अच्छा स्टेप उठाया और गांव में जाके आज वो ज़माना रह गया, आज गांव में खुद हाई लेवल के ऑफिसर गांव में पहुंचे हैं हमें ट्रेनिंग देने के लिए। और देखो, हम मैं अपनी बात करती हूँ, हमें किस चीज़ का ऐसे नॉलेज नहीं था। आज चार दिन की ट्रेनिंग में शुक्रिया मैं अपने हाई अथॉरिटी का करती हूँ कि हमें इतने अच्छे महा ऑफिसर जो हमें अच्छे तरीके से ब्रीफली से हमारी डीपली तक हमें समझाया कि कैसे करना है आपने, आपकी समिति बनी है, इसको कैसे चलाना है आपने। तो हम हम मैं मन में ये सोच रही थी कि अगर मैं हमें ये आ, समिति बनाई है तो अच्छे के लिए बनाई है, अगर नहीं बनाती बनाई होती तो हमें क्या पता चलना था कि गांव में हमने कैसे रख रखाव करना है, कैसे लोगों को पानी पहुंचाना है, कैसे लोगों को शुद्ध पानी देना है। मैं फिर शुक्रिया करती हूँ, आप हमें जो ट्रेनिंग दी है जिस सरों सर ने, उनका भी मैं शुक्रिया करती हूँ, बहुत अच्छी ट्रेनिंग दी है हमें सभी महिलाओं की तरफ से। और अपने जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है उनका भी मैं शुक्रिया करती हूँ, अपने प्रधानमंत्री जी का भी शुक्रिया करती हूँ कि ऐसी ही जो ट्रेनिंग है, जो अवेयरनेस है, हमें आज तो हमें जेजेएम के ऊपर दी है और भी जो है ताकि जो अपने गांव की अच्छी डेवलपमेंट हो। मैं आगे के लिए भी उनको ये आ, बोलती हूँ और शुक्रिया करती हूँ कि हम जैसे जो गांव की महिलाएं हैं आगे की है उन्होंने। Thank you.
Thank you. एक चीज़ मैं बोलो। चेयरपर्सन पानी समिति की उनसे बात की। जैसे मैंने आपको कहा था कि ट्रेनिंग जो है हमारी बहुत ही सक्सेसफुल रही है, तो it is speaking for itself. जो मेन ऑब्जेक्टिव था इस ट्रेनिंग का, जो एक मिशन लेके ये शुरू हुई थी और जम्मू प्रोविंस में रियासी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट हुआ था एज ए फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट, और हमें बड़ा गर्वित हम महसूस कर रहे हैं कि हम ये सक्सेसफुली इसको कंक्लूड कर रहे हैं। इस सक्सेसफुली कंक्लूड करने में जैसे मैंने सभी का पहले thanks किया, महापात्रा जी उनकी टीम का, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का, खासकर हमारे एमडी साहब पूरा इसको सुपरवाइज़ कर रहे हैं, चीफ इंजीनियर साहब कर रहे हैं, इनफैक्ट हमारा जल शक्ति डिपार्टमेंट पूरा इसको सुपरवाइज़ कर रहा है, हमें गाइडेंस दे रहा है, उनका बहुत शुक्रगुजार है। और सबसे ज़्यादा शुक्रगुजार मैं यहाँ की डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट का हूँ, जिसको हमारे डीसी साहब के अंडर जो काम करती है, उनके दिशा निर्देश पे काम करती है। संदीप जो असिस्टेंट इंजीनियर है, he has done wonderful work, he he needs a lot of pats on his shoulder. शुक्रिया, thank you.
धन्यवाद।
ठीक है।